तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों आज इस वीडियो में 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। साथ साथ में आप कमेंट करते रहिए हमेशा की तरह, और लास्ट में बताना कि 25 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगे जरूर कमेंट करना, हम सारे कमेंट्स आपके पढ़ते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ आपके लिए टेलीग्राम का, वो जरूर ज्वाइन कीजिए, ताकि वहाँ पे हम डेली आपके लिए क्वेश्चन डालते हैं 10-15, जो आपकी इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से, और वो अभी तक उनका हमने वीडियो भी नहीं बनाया, तो आपकी डबल तैयारी हो रही है यहाँ पर भी और टेलीग्राम पे भी जरूर ज्वाइन कीजिए उसको, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा उसका। चलिए, और कोई भी सुझाव जरूर बताना आप। क्वेश्चन नंबर एक रहेगा अपना, निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है। क्वेश्चन नंबर एक है, निजवाचक सर्वनाम का उदाहरण नहीं है। मेरा, अपने आप, स्वयं या फिर अपनी। हिंदी की क्वेश्चन रहेंगे दोस्तों आज, इंग्लिश जीके की क्लास नहीं, हिंदी क्लास रहेगी। सारे ट्वेंटी फाइव के क्वेश्चन सारे के सारे हिंदी के रहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एक राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों निजवाचक सर्वनाम का? तो राइट आंसर होगा मेरा। ए वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, मध्यम पुरुष सर्वनाम का बहुवचन है। मध्यम पुरुष वाचक सर्वनाम का बहुवचन है तुझे, तुझमें, तेरे या तुम्हें। क्वेश्चन नंबर दो राइट आंसर क्या रहेगा बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए। थोड़े सा हार्ड लेवल क्वेश्चन है दोस्तों, एकदम इजी नहीं है, तो कंफ्यूज ना हो, बोर ना हो, देखते हैं। और आज लेवल भी अलग रहेगा, देखते हैं ट्वेंटी फाइव जब लास्ट में ख़त्म हो गया, आप बताना कितने सही है, और मैं बताऊंगा कि कितने क्वेश्चन तो आपके सही होने चाहिए, किन बच्चों का स्कोर एक्सीलेंट है, किन का एवरेज है, किन का गुड है, किन का बिलो है। बताइए, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम का बहुवचन है, तो राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? तुझे। ए वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर दो का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, किस विकल्प में सर्वनाम का संबंध कारक प्रयुक्त हुआ है? जी हाँ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीन है, किस विकल्प में सर्वनाम का संबंध कारक प्रयुक्त हुआ है? तेरा, आपने, उसके या फिर होने। क्वेश्चन नंबर तीन राइट आंसर क्या रहेगा, जल्दी से कमेंट कीजिए। या दोस्तों कौन से वाक्य में, तो वो होगा राइट आंसर तेरा। ये वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर तीन का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चार अपना, उसका भाई खेलता है वाक्य में सर्वनाम है। क्वेश्चन नंबर चार, उसका भाई खेलता है वाक्य में सर्वनाम है, क्या है? संबंधवाचक, पुरुषवाचक, निजवाचक या फिर निश्चयवाचक। क्वेश्चन नंबर चार राइट आंसर क्या रहेगा बताइए दोस्तों। बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों एकदम सही है आपका, जी हाँ एकदम सही, बहुत बढ़िया। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, उसका भाई खेलता वाक्य में सर्वनाम कौन सा है? पुरुषवाचक। बी वाला जो ऑप्शन है अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच रहेगा अपना, कोई जूते चुरा रहा है वाक्य में सर्वनाम है। कोई जूते चुरा रहा है वाक्य में सर्वनाम कौन सा है? निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक या संबंधवाचक।
क्वेश्चन को समझोगे समझ में आ जाएगा दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा। वैसे आपका बेसिक तो पढ़ा हुआ है, क्योंकि आपको पढ़ा हुआ तो होना ही चाहिए, अगर नहीं पढ़ा है कुछ भी सर्वनाम के बारे में इतना तो, तो फिर आपको दोस्तों क्वेश्चन हार्ड रहेंगे। लेकिन आपने बेसिक पढ़ा है तो क्वेश्चन पढ़ते ही समझ आ जाए। कोई जूते चुरा रहा है, कोई चुरा रहा है, निश्चित नहीं कौन चुरा रहा है, यानी अनिश्चय है, तो कौन सा होगा? अनिश्चयवाचक। सी वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छः अपना, उसकी माताजी बीमार है वाक्य में सर्वनाम। उसकी माताजी बीमार है वाक्य में सर्वनाम है संकेतवाचक, संबंधवाचक, अन्य पुरुषवाचक या फिर निजवाचक। क्वेश्चन नंबर छः राइट आंसर क्या रहेगा? बहुत बढ़िया। क्या दोस्तों उसकी माताजी बीमार है वाक्य में सर्वनाम कौन सा होगा? अन्य पुरुषवाचक। सी वाला जो ऑप्शन अपना क्वेश्चन नंबर छः का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को आपको जरूर मिलेंगे, हाई कोर्ट का एग्जाम है ये, ठीक है, तो आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चन। कोई आ रहा है वाक्य में सर्वनाम है, कोई आ रहा है वाक्य में सर्वनाम है, मध्यम पुरुष, अनिश्चयवाचक, भ्रमवाचक या संबोधनवाचक। क्या राइट आंसर है? कोई आ रहा है दोस्तों, भ्रम तो है नहीं, सीधी सी बात है। कोई आ रहा है लेकिन निश्चित नहीं कौन आ रहा है, तो यानी अनिश्चित, अनिश्चय हो गया। तो राइट आंसर क्या होगा? अनिश्चयवाचक सर्वनाम। बी वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, वह गाय चराने जाएगा वाक्य में सर्वनाम है। वह गाय चराने जाएगा वाक्य में सर्वनाम है, संबंधवाचक, निश्चयवाचक, अन्य पुरुष या अनिश्चयवाचक। क्या राइट आंसर है? बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों एकदम सही है, जी हाँ बहुत बढ़िया, बहुत सही। दोस्तों संबंध भी नहीं होगा, निश्चय है नहीं, वह गाय चराने कोई ऐसा वाक्य है नहीं जिसमें निश्चयवाचक अनिश्चय की तो फिर बात ही नहीं है, अन्य पुरुषवाचक। सी वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, पूर्णतः एक वचन सर्वनाम है। पूर्णतः एक वचन सर्वनाम है, क्या होगा? मेरे, आप, जो या फिर तेरे। Question number nine right answer क्या रहेगा? पूर्णतः एक वचन सर्वनाम है। Question number nine right answer क्या रहेगा बताइए जल्दी से, राइट आंसर क्या रहेगा कमेंट कीजिए दोस्तों। बहुत बढ़िया ये दोस्तों, बहुत सही। तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर नाइन में होगा मेरे। ए वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर नाइन का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर दस अपना, सर्वनाम जिसका व्यवहार एक वचन में नहीं होता। सर्वनाम जिसका व्यवहार एक वचन में नहीं होता, मैं, आप, जो या फिर जिसने। क्वेश्चन नंबर दस राइट आंसर क्या रहेगा बताइए। जी हाँ दोस्तों बहुत बढ़िया, जल्दी जल्दी करिए दोस्तों कमेंट। हाँ हाँ बहुत सही, बहुत सही। तो राइट आंसर होगा आप। बी वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर दस का एकदम राइट हो जाएगा। जरूर बताना दोस्तों, तुक्के नहीं मारना, ईमानदारी से बताना लास्ट पच्चीस में से कितने क्वेश्चन हो रहे हैं आपके सही। मैं आपको बताऊंगा कि आज कितने क्वेश्चन सही होना चाहिए जो एक्सीलेंट स्कोर रहेगा। आज ट्वेंटी थ्री वाले नहीं, उससे तो कम रहेगा क्योंकि आज थोड़ा सा लेवल हार्ड है, क्वेश्चन हार्ड लेवल के हैं। सर्वनाम जिसका प्रयोग एक वचन और बहुवचन दोनों में किया जा सके।
सर्वनाम जिसका प्रयोग एक वचन व बहुवचन दोनों में किया जा सके, कौन सा वर्ड होगा? मेरा, तुम्हारा, जो या फिर तेरे। सोच समझ के जवाब देना दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। क्या राइट आंसर रहेगा? जल्दी से कमेंट कीजिए। बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से, ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, जरूर मिलेगा ऐसा क्वेश्चन आपको देखने में। कौन सा वर्ड होगा दोस्तों? जी हाँ दोस्तों, बहुत सही, बहुत बढ़िया, जो वर्ड। सही वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, मुझे अपने गांव जाना है वाक्य में सर्वनाम है। मुझे अपने गांव जाना है, ध्यान से सोचना समझना इसको, वाक्य में सर्वनाम है। निजवाचक, निश्चयवाचक, पुरुषवाचक या अनिश्चयवाचक। क्वेश्चन नंबर बारह राइट आंसर क्या रहेगा? मुझे मुझे अपने गांव जाना है वाक्य में सर्वनाम कौन सा होगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, बहुत सही, एकदम सही है। जी हाँ दोस्तों सही है आपका राइट आंसर क्या होगा? पुरुषवाचक। सी वाला ऑप्शन क्वेश्चन नंबर बारह एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह अपना, उसका भाई नौकरी करता है वाक्य में सर्वनाम है। उसका भाई नौकरी करता है वाक्य में सर्वनाम, कौन सा सर्वनाम होगा दोस्तों? निजवाचक, निश्चयवाचक, पुरुषवाचक या फिर संबंधवाचक। क्वेश्चन नंबर तेरह राइट आंसर क्या रहेगा बताइए, जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या राइट आंसर होगा दोस्तों? उसका भाई नौकरी करता है, बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों राइट आंसर होगा पुरुषवाचक। सी वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर तेरह का सही ऑप्शन है वो एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, सर्वनाम की भेद है। इजी क्वेश्चन है, लेकिन सर्वनाम के सारे के सारे क्वेश्चन अभी तक अपने चौदह क्वेश्चन किए हैं, सारे के सारे क्वेश्चन सर्वनाम से रिलेटेड है। आगे क्वेश्चन अभी चेंज कर रहे हैं, तो सर्वनाम के भेद भेद कितने होते हैं? चार, पाँच, छः या फिर तीन भेद होते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह राइट आंसर क्या रहेगा? बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों राइट आंसर होगा छः। छः वाला ऑप्शन है या सी ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सर्वनाम की क्वेश्चन की है दोस्तों, अब कुछ अलग क्वेश्चन करते हैं। नीरज गया और नीरज घर गया, दोनों वाक्यों में क्रिया का प्रकार युग्म है। नीरज गया और नीरज घर गया, दोनों वाक्यों में क्रिया के प्रकार का युग्म है। प्रेरणार्थक और सकर्मक, सकर्मक और अकर्मक, अकर्मक और सकर्मक या फिर पूर्णकालिक और अकर्मक। सोच के जवाब देना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पर जवाब थोड़ा सोच समझ के सही से देना आप। क्या राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर पंद्रह? बहुत सही, जी हाँ दोस्तों एकदम सही है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? अकर्मक और सकर्मक। सी वाला ऑप्शन या स जो ऑप्शन है अपने क्वेश्चन नंबर पंद्रह का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अपना क्वेश्चन नंबर सोलह करते हैं। मैं नहा धोकर नाश्ता करूंगा वाक्य में क्रिया। मैं नहा मैं नहा धोकर नाश्ता करूंगा वाक्य में क्रिया है। नाम धातु, प्रेरणार्थक, पूर्वकालिक या सार्वकालिक। क्या राइट आंसर रहेगा?
सोच समझ के जवाब देना दोस्तों, बताए थोड़ा सा हार्ड लेवल है पर जो आपकी एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है इसीलिए मैं लेके आया हूँ। अच्छे क्वेश्चन है, बताइए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम सही है। जी हाँ दोस्तों सही है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सोलह राइट आंसर होगा पूर्वकालिक। सही वाला जो ऑप्शन है सी ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह करते हैं। घोड़ा दौड़ रहा है वाक्य में क्रिया है, अकर्मक, सकर्मक, पूर्वकालिक या संयुक्त क्रिया, क्या राइट आंसर है? घोड़ा दौड़ रहा है वाक्य में क्रिया है, क्या राइट आंसर रहेगा दोस्तों बताइए? अकर्मक, सकर्मक, पूर्वकालिक या संयुक्त क्रिया, कौन सी रहेगी? राइट आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सत्रह? बहुत बढ़िया। जी हाँ दोस्तों जल्दी से इसका राइट आंसर बता रहे हैं। तब तक जिन जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, आप काले वाले बटन को नीला कर दीजिए, लाइक वाले बटन पर क्लिक कर दीजिए, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। क्या राइट आंसर है बताइए दोस्तों? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी हाँ दोस्तों बहुत बढ़िया। चलिए चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए, चलिए करिए लाइक करिए, नीले वाले काले वाले बटन को नीला कर दीजिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए। जिन जिन दोस्तों ने लाइक नहीं किया, पाँच सेकंड का टाइम हो रहा है, जल्दी से लाइक कर दीजिए। और जो दोस्त वीडियो शुरू होने से पहले लाइक करते हैं उनको सच्चे मन से बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों आप ऐसे लाइक करते रहिए, बीस पच्चीस लाइक आते हैं हमें बहुत अच्छा लगता है, मोटिवेट भी होते हैं और आपके लिए अच्छे से अच्छा वीडियो लाने की कोशिश करते हैं। बस आप ऐसे ही लाइक कर दीजिए। और जिन दोस्तों को अपना नाम चाहिए वीडियो के लास्ट में, वो वीडियो शुरू होने से पहले आप वीडियो पे जाके एक लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, वो जो भी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ठीक है दोस्तों, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह राइट आंसर मैं बता देता हूँ, इसका राइट आंसर होगा अकर्मक क्रिया रहेगी। ए वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर सत्रह का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह करते हैं। निम्न में से सकर्मक क्रिया का उदाहरण चुनिए। निम्न में से सकर्मक क्रिया का उदाहरण चुनिए। गीता हंस रही है, पक्षी उड़ रहे हैं, गगन आम खाता है, रमेश देर तक सोता है। क्वेश्चन नंबर अठारह राइट आंसर क्या रहेगा? सकर्मक क्रिया को उदाहरण चुनना दोस्तों, बहुत बढ़िया। जी हाँ दोस्तों सही है। क्वेश्चन नंबर अठारह राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? सकर्मक क्रिया को उदाहरण होगा गगन आम खाता है। स वाला जो ऑप्शन है सी ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस रहेगा अपना। वे क्रियाएं जो संज्ञा या विशेषण से बनती है कहलाती है। वे क्रियाएं जो संज्ञा या विशेषण से बनती है क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया, वर्तमान कालिक क्रिया, नामधातु क्रिया या फिर संयुक्त क्रिया। क्या राइट आंसर रहेगा? अब Rajasthan high court, rajasthan highcourt LDC दोनों की तैयारी करें, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। ये दोनों एग्जाम में आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोनों के हिसाब से। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, राइट आंसर होगा नाम धातु क्रिया कहलाएगी। सही वाला जो ऑप्शन है एकदम सही हो जाएगा इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस अपना, किस वाक्य में क्रिया की संभावनार्थवर्ती का प्रयोग हुआ? जी हाँ दोस्तों, किस वाक्य में क्रिया की संभावनार्थवर्ती का प्रयोग हुआ है? लगता है इस बार अच्छी बरसात होगी, अध्ययन करने वाले छात्र अब अच्छे अंक प्राप्त करता है, बालक घर जा चुका था, दो और दो मिलकर चार होते हैं। क्या राइट आंसर? चार वाक्य, एक वाक्य ऐसा जिसमें संभावनार्थवर्ती का प्रयोग हुआ। जी हाँ दोस्तों, संभावना व्यक्त की गई उसमें कौन सा है? एकदम बढ़िया दोस्तों, एकदम सही है। जी हाँ दोस्तों, एकदम सही, इजी रहेगा, समझोगे तो आपको अगर आता है तो इजी है आपके लिए। संभावना इसी में लग रही है, लगता है इस बार अच्छी बरसात होगी, तो संभावना व्यक्त की गई है। ए वाला जो ऑप्शन अपना एकदम सही हो जाएगा इसके अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन अपना, किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया का प्रयोग हुआ है? जी हाँ दोस्तों, किस वाक्य में पूर्वकालिक क्रिया का जो प्रयोग हुआ है? वह नाकर पड़ेगा, रेलगाड़ी स्टेशन पर पहुंच चुकी थी, थोड़ी देर पहले पानी बरस रहा था और घंटा लगते ही वह चल पड़ा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, राइट आंसर क्या रहेगा? यहाँ दोस्तों बहुत बढ़िया, किस वाक्य में हुआ है पूर्वकालिक क्रिया का दोस्तों? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, एकदम सही है। जी हाँ दोस्तों, राइट आंसर होगा वह नाकर पड़ेगा। ए वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाने से पहले एक चीज़ बताना चाहूँगा। एक हमारे दोस्त हैं, हमारे जो छात्र हैं ये, तो ऐसे तो हम दोस्त की तरह ही मानते हैं आपको सभी को, जो अपने Gk Exam पे पढ़ते हैं, उनका एक एसएमएस आया था आज हमारे पास। एक्चुअली उनके भाई सेना में हैं, तो कल या परसों की बात है, तो उनको दो बुलेट्स लगी, दो गोलियाँ लग गई थी उनको। एक्चुअली आतंकवादियों से उनकी मुठभेड़ हो रही थी, तो उनको दो गोली गोलियाँ लगी, लेकिन गोलियाँ लगने के बाद भी उन्होंने दो आतंकियों को ढेर किया है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, उनकी फ़ोटो दिखाता हूँ, जो उनमें एक एग्जाम जो वहाँ पे मैगजीन वगैरह में भी छपी है, उन्होंने मुझे भेजा है। और यहाँ वहाँ की जो सांसद है दिया कुमारी जी, जो राज राजघराने से, जयपुर राजघराने से गायत्री देवी की बहू है, तो उन्होंने भी ट्वीट किया था, वो भी आपको दिखाता हूँ फेसबुक पे, देखिए अच्छा लगा। हम्म, देखिए दोस्तों, आतंकियों से मुठभेड़ में बूंदी के लाल को लगी दो गोलियां, दो आतंकियों को क्या था ढेर। इनका नाम है शैतान सिंह है, शैतान सिंह मीणा है। और जिन दोस्त ने हमें भेजा उनका नाम भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए इनकी तस्वीर है, घायल होने से पहले उन्होंने दो आतंकियों को ढेर किया था, घायल होने के बाद ही तस्वीर है। और जो वहाँ के सांसद है दिया कुमारी जी, उन्होंने भी लिखा है वहाँ पे, बूंदी जिले के टोकड़ा ग्राम के जाबाज श्री शैतान सिंह मीणा श्रीनगर में आतंकवादियों से मुठभेड़ में घायल हो गए। मैं उनको शीघ्र ही स्वस्थ होने की कामना करती हूँ। राजस्थान की धरती वीरों की धरती है, जिनका शौर्य और साहस का पूरा विश्व साक्षी रहा है, ऐसे वीर जवानों पर हमें गर्व है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता है राजस्थान की धरती वीरों की धरती रही है, और हम भी इनकी स्वास्थ्य की कामना करते हैं कि जल्दी जल्दी स्वस्थ हो जाए। और जय हिंद, ऐसे ही हमें वीरों की ज़रूरत है। चलिए दोस्तों, अब वापस हम आ जाते हैं अपनी पढ़ाई पे।
चलिए ट्वेंटी टू की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू रहेगा अपना, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया? किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग किया गया? मजदूर चाय चाय पी रहा है, बालक बहुत देर से रो रहा है, अम्मा खाना बना रही है, या रमेश पुस्तक पढ़ रहा है। Question number twenty two right answer क्या रहेगा? किस वाक्य में अकर्मक क्रिया का प्रयोग है? जी हाँ दोस्तों, बहुत बढ़िया, राइट आंसर क्या रहेगा? बालक बहुत देर से रो रहा है। बी वाला जो ऑप्शन अपना बी ऑप्शन है एकदम सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, किस वाक्य में सकर्मक क्रिया नहीं है? तीन वाक्य जिसमें सकर्मक क्रिया एक में नहीं है, कौन से में नहीं है बताइए। मजदूर पेड़ के नीचे बहुत देर से बैठा है, किसान हल में से खेत जोत रहा है, मोहन बाजार में फल खरीद रहा है और तीन छात्र पुस्तकालय में पढ़ रहे हैं। Question number twenty three right answer क्या रहेगा? जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए दोस्तों। बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों, राइट आंसर होगा मजदूर पेड़ के नीचे बहुत देर से बैठा है। ए वाला जो ऑप्शन है ट्वेंटी थ्री का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर अपना, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? क्या राइट आंसर रहेगा बताइए। किस वाक्य में अकर्मक क्रिया नहीं है? बच्चा गहरी नींद में सो रहा था, मजदूर छाया में सुस्ता रहा था, बालक पतंग उड़ा रहा था और दो छात्र बातें करते हुए जोर जोर से हंस रहे थे। Question number twenty four right answer क्या रहेगा? जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों, राइट आंसर क्या रहेगा? किस वाक्य में नहीं है अकर्मक क्रिया नहीं है? बहुत बढ़िया, एकदम सही है। राइट आंसर होगा बालक पतंग उड़ा रहा था। स वाला जो ऑप्शन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का एकदम राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव अपना, किस वाक्य में क्रिया के सातत्यबोधक पक्ष का प्रयोग है? जी हाँ दोस्तों, किस वाक्य में क्रिया के सातत्यबोधक पक्ष का प्रयोग हुआ है? क्या राइट आंसर है? मैं रोज सुबह टहलने जाता हूँ, वह स्नान करके मंदिर जाता है, विद्यार्थी पुस्तकालय में बैठकर समाचार पत्र पढ़ते हैं, मोहन अपनी कक्षा में पढ़ा रहा है। क्या राइट आंसर है? ट्वेंटी फाइव राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, राइट आंसर होगा मोहन अपनी कक्षा में, मोहन अपनी कक्षा में पढ़ा रहा है। डी वाला ऑप्शन या द वाला जो ऑप्शन अपना एकदम राइट हो जाएगा इसके अंदर। चलिए दोस्तों, अब जल्दी से कमेंट करके बताइए ट्वेंटी फाइव में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। जल्दी से कमेंट कीजिए ट्वेंटी फाइव में से कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और जल्दी से करिए। और जिन जिन दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ टेलीग्राम ग्रुप का, वो जरूर ज्वाइन कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों कोई भी डाउट हो कमेंट करना। और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो आपने अभी तक घंटी वाला बटन है, जो बेल वाला बटन है वो नहीं दबाया, वो जरूर दबाए। सामने ऑल का बटन है उस पर जरूर क्लिक करेगा ताकि जब भी वीडियो आए आधे घंटे पहले और दो मिनट पहले आपको नोटिस मिल जाए। आप कुछ काम कर रहे होंगे, आपको ध्यान रहेगा वीडियो आ रहा है तो आप उसके लिए तैयार रहें। चलिए दोस्तों, आज ये दोस्तों आज थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल हार्ड था। जिन बच्चों के ट्वेंटी वन प्लस सही है एक्सीलेंट मानूंगा, जिनका ट्वेंटी वन प्लस सही है क्वेश्चन एकदम एक्सीलेंट पे है। नाइनटीन प्लस है वेरी गुड है, सेवनटीन प्लस है गुड है, और सेवनटीन से बिलो है वो आपका कमी है स्कोर। पच्चीस में से इक्कीस प्लस वाले भी बहुत बढ़िया। आज जीके में लगभग ट्वेंटी थ्री के आसपास रहता है, माननी चलिए मेरिट ट्वेंटी थ्री रहती है तो आज ट्वेंटी वन वालों का सिलेक्शन नहीं मानी। जिनके ट्वेंटी वन प्लस सही हो रहे एकदम ईमानदारी से, एकदम ईमानदारी जिन तुक्के लगाए वो मत जोड़िए, अदरवाइज जिनके ईमानदारी से सही हो रहे हैं वो एकदम सही हैं, उनका ट्वेंटी वन प्लस स्कोर एकदम बेस्ट रहेगा, एकदम बढ़िया है, जो आपकी सिलेक्शन के हिसाब से भी बहुत बढ़िया है। चलिए दोस्तों, जिन जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए, जल्दी से लाइक वाला बटन दबाइए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। बहुत बढ़िया, जी हाँ दोस्तों बहुत बढ़िया, कर दीजिए लाइक। चलिए दोस्तों ठीक है, लाइक करते जाएँ, टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करें, कमेंट करते जाएँ और शेयर जरूर करना। दोस्तों स्टडी वाले जितने भी ग्रुप है, स्टडी वाले, चाहे व्हाट्सअप हो चाहे फेसबुक हो चाहे टेलीग्राम, स्टडी वाले ग्रुप में इसको शेयर करना। चलिए ठीक है दोस्तों, लाइक करते जाएँ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत और आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद।